हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एमएस क्लासेस पर। एमएस क्लासेस पे काफ़ी दिन बाद मैं डायरेक्ट अपने फेस को लेकर आया हूँ, बहुत दिन बाद, मतलब कि मई मंथ से मैं आना बंद कर दिया था। उसके पीछे बहुत कारण था, उसके पीछे कुछ रीज़न था और जिसके कारण मैं बहुत बिजी था। दरअसल बात ये थी ना कि बहन की शादी थी 29 मई को। अब उस चीज़ की तैयारी वगैरह सब कुछ मुझे खुद से करना पड़ता था, तो जिस कारण मैं आ, मुझे समय नहीं मिल पाता था कि मैं कोई भी वीडियो बना पाऊँ। तो उस बीच में कुछ बच्चे थे जो कि जिनका आया कि सर ज्योग्राफी आप बना दो, ज्योग्राफी का सिक्स क्लास का, वो भी हिंदी में। तो मैं कंटिन्यू ज्योग्राफी का वीडियो बनाने लगा। और फिर जब बहन की शादी 7 जुलाई को कंप्लीट हुई तो आदमी सोचा कि अब चलिए फिर से शुरू करते हैं। तब तक प्लानिंग बना कि भाई अब छपरा से पढ़ाते पढ़ाते अब चलो दिल्ली पढ़ाया जाए। तो छपरा से आ गया दिल्ली। और दिल्ली आने के बाद अब समझ लीजिए कि एक नए मतलब कि हालांकि ये तो जगह मेरे लिए पुराना है, मैं पहले भी यहाँ पे आ चुका हूँ, पहले भी यहाँ पे मैं क्लास लेता था, बट आ, फिर भी चार साल बाद मैं दिल्ली आया। चार साल बाद दिल्ली आने पे सब चीज़ सेट करने में थोड़ा समय लगता है, तो इस कारण मैं बहुत डिस्टर्ब चल रहा था। तो काफ़ी समय बाद मैं फिर से यहाँ पे स्टार्ट किया सब कुछ, क्लासेस वगैरह मैं दिल्ली में भी ले रहा हूँ और वहाँ तो छपरा का तो अब सब कुछ छूट गया। लेकिन हाँ, छपरा के जो भी स्टूडेंट्स हैं मेरे साथ अगर जो जो भी जुड़े हुए हैं उन सब स्टूडेंट्स को मैं बता रहा हूँ कि बिहार बोर्ड का जो टेंथ क्लास का जो सिलेबस है हमारा मैथ्स का, मैं कोशिश करूँगा कि मैथ्स का वो वीडियो लेकर आऊँ। कोशिश नहीं, मुझे लेकर आना है, क्योंकि जो बिहार बोर्ड के जो मेरे बच्चे थे वो मुझसे लगे और वो लोग मुझे मोटिवेट किए। आज तेरह सौ चौदह सौ का जो भी परिवार मेरे एमएस क्लासेज में बड़े हैं वो सब मोटिवेट करते थे। बिहार बोर्ड के बच्चे देखते थे वीडियो और हमेशा कमेंट करते थे और वो कमेंट देखकर मुझे बहुत खुशी आई। सबसे पहले दरभंगा से कुछ स्टूडेंट मेरे जुड़े हुए थे, दरभंगा से जुड़ के, और वो लोग मेरे ज्योग्राफी का वीडियो देखते थे और उन्हीं लोग का डिमांड था। तो मैं कहा कि चलो अभी बीच में मैथ्स का तो नहीं बन रहा है, चलो ज्योग्राफी बनाता हूँ। तो thank you so much my dear students. हमारा चैनल मोनेटाइज हो चुका है और हमारे चैनल पे अब लगभग बारह तेरह सौ लोग आ चुके हैं। पहले तो लगभग कितना था, अधिक नहीं था, एक हज़ार के आसपास में था, अब तेरह सौ के अराउंड लोग आ चुके हैं। और अब मैं Trigonometry जो ये चैप्टर है introduction to trigonometry, इसका वीडियो मैं पहले भी बना चुका हूँ, लेकिन वो वीडियो है हिंदी मीडियम में और यहाँ पे जो बच्चे हैं उनको मतलब इंग्लिश मीडियम का बुक, मतलब कि वो cbse board के स्टूडेंट्स हैं, तो थोड़ा सा उनके लिए थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है वो चैप्टर समझने में हिंदी मीडियम वाले, क्योंकि वर्ड का प्रॉब्लम आ जा रहा है। इसलिए मैं इसको इंग्लिश में स्टार्ट कर रहा हूँ, तो एकदम स्थिर होकर आप लोग बैठिए और जी जान लगा के पढ़िए। और हाँ, बिहार बोर्ड के बच्चों को भी मैं बता रहा हूँ, अरे यार बिहार बोर्ड के जो बच्चे हैं ऐसा नहीं है कि ये मैथ नहीं समझ में आएगा, ईजी वे में समझ में आएगा, आप कोशिश करो। तो चलते हैं हम लोग trigonometry पढ़ने, और अच्छे से कॉपी किताब ले लीजिए, खाना पीना भूजा वूजा कुछ रख लीजिए, खाइए पीजिए, अब मस्त मस्ती से पढ़िए। हाँ, इधर उधर ध्यान मत भटकाइए, पढ़ाई कीजिए, ये ना कि पढ़ाई कर रहे हैं इधर उधर गेम के पीछे पड़ गए ना, तो सब कुछ नहीं, क्योंकि मैट्रिक का एग्जाम है भाई, बोर्ड का एग्जाम है। समय सबसे बड़ा बलवान होता है, समय सिखा देगा। तो आते हैं हम अपने चैप्टर पे, introduction to trigonometry, यानी trigonometry का ये इंट्रोडक्शन है। सबसे पहले हम लोग trigonometry के बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं कि क्या है। The word trigonometry is derived from Greek word, यानी ये जो trigonometry वर्ड है वो किस वर्ड से आया है? ग्रीक वर्ड। ग्रीक वर्ड से बना है trigonometry. अब वो ग्रीक वर्ड है तो कौन कौन सा ग्रीक वर्ड है भाई? ये ट्राई, गॉन और मेट्रॉन, ये ग्रीक वर्ड है ट्राई गॉन मेट्रॉन। ट्राई मीन्स हो गया थ्री और गॉन मीन्स हो गया साइड्स और मेट्रॉन मीन्स हो गया मेजर। समझ में आया? ट्राई गॉन मेट्रॉन, ये trigonometry जो वर्ड बना हुआ है किस वर्ड से बना है भाई? ग्रीक वर्ड से बना है, ग्रीक वर्ड से। ट्राई गॉन मेट्रॉन, ट्राई मीन्स हो गया थ्री, गॉन मीन्स हो गया साइड और मेट्रॉन मीन्स मेजर। यानी कि फाइनल trigonometry का जो डेफिनेशन बन के आया वो हो गया trigonometry is the study of relationship between the sides and the angles. Trigonometry is the study of relationship between the sides and the angles of a triangle. मतलब एक जो ट्रायंगल होता है उस ट्रायंगल का साइड और एंगल के रिलेशनशिप के बारे में हम लोग स्टडी करते हैं trigonometry में। आया बात समझ में? Trigonometry is the study of relationship between sides and the angles. मतलब trigonometry में जैसे ये हमने ट्रायंगल ले लिया, इस ट्रायंगल में ये साइड भी है, साइड, और यहाँ पे भी एंगल बनेगा, यहाँ पे भी एंगल बनेगा, और ये एक 90 डिग्री यहाँ पे तो बनेगा ही बनेगा। तो ये साइड्स और ये एंगल्स के रिलेशनशिप के बारे में हम अध्ययन करेंगे trigonometry में। तो आते हैं सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट कुछ फॉर्मूले हैं उस फॉर्मूले के बारे में पढ़ते हैं और उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज को स्टार्ट करेंगे। इसे राइट डाउन कर लीजिए अपने कॉपी में। यहाँ trigonometry रेशियो हम लोग राइट करेंगे, लेकिन trigonometry रेशियो राइट करने से पहले हम लोग सबसे पहले इस ट्राइंगल के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। देखिए ट्राइंगल में क्या है, ये जो सबसे बड़ा साइड है इसको हम बोलते हैं हाइपोटेनस। इसे क्या बोलते हैं? हाइपोटेनस।
नीचे हमारा क्या है, बेस, और ये क्या है, परपेंडिकुलर। तो सबसे पहले जो मेरा फॉर्मूला होगा वो क्या होगा भाई, trigonometry ratio sine theta. Sine theta is equal to होता है perpendicular upon hypotenuse. Second cos theta is equal to base upon hypotenuse. Then third हम लोग लिखेंगे tan theta is equal to perpendicular upon base. ये देखिए, ये हमारे पास फॉर्मूला है sine theta perpendicular upon hypotenuse, मतलब साइन थीटा का जो वैल्यू होता है वो क्या हो गया, perpendicular upon hypotenuse, cos theta base upon hypotenuse and tan theta perpendicular upon base. तो ये हमारा फॉर्मूला हो गया। ये साइन कॉस टैन का ही है, अभी आगे भी हम लिखवाएँगे, लेकिन सबसे पहले ये ट्राइंगल से आप समझ लो कि भाई ये जो है परपेंडिकुलर है, ये जो है हाइपोटेनस है और ये जो है बेस। इतना अपने माइंड में सेव कर लीजिए इसके, क्योंकि मैं अभी तुरंत इसको डिलीट करने वाला हूं। सेव हो गया ना, बहुत जल्दी मैं इसको डिलीट कर लूंगा, जल्दी इस, इतना राइट कीजिए तो। अब देखिए हमने साइन थीटा लिख लिया, कॉस थीटा लिख लिया, टैन थीटा। टैन थीटा का ऑपोजिट होता है कॉट थीटा। टैन थीटा का ऑपोजिट क्या होता है, कॉट थीटा। तो आप क्या करो, यहां लिखो cot theta is equal to, ये है tan theta is equal to perpendicular upon base, tan theta is equal to perpendicular upon base, तो कॉट थीटा का अपोजिट क्या होगा, बेस अपॉन परपेंडिकुलर। ये देखो कॉस थीटा होता है बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, साइन कॉस टैन, टैन का अपोजिट कॉस, कॉस का अपोजिट होता है sec, sec theta is equal to hypotenuse upon base हो गया। साइन थीटा का अपोजिट होता है cosec theta, cosec theta is equal to hypotenuse upon perpendicular.
देखिए ये फर्स्ट सेकंड थर्ड, यहाँ पे हमने इसको रखा फोर्थ, ये नीचे वाले, क्योंकि टेन का अपोजिट होता है cot. First second third fourth, ये हो जाएगा फिफ्थ और ये होगा हमारा सिक्स्थ। ये मैं इसलिए लिखा हूं, मैं चाहता था फोर्थ यहां भी लिख सकता था, लेकिन बट सामने सामने लिखा था कि आपको समझ में आएगा। आपके आसानी के लिए मैंने इसे लिखा है सामने सामने, ताकि आप आसानी से समझ लो। Sine theta perpendicular upon hypotenuse, cos theta base upon hypotenuse, tan theta perpendicular upon base और cot theta, cot theta tan theta का अपोजिट होता है, तो tan theta perpendicular upon base होता है, तो कॉट थीटा होगा base upon perpendicular. Cos theta base upon hypotenuse, तो कॉस का अपोजिट होता है sec theta, hypotenuse upon base. Sine theta का फॉर्मूला होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो साइन का अपोजिट होता है cosec theta, hypotenuse upon perpendicular. तो ये देखिए ये सिक्स फॉर्मूला है, मतलब जो Trigonometry रेशियो है सिक्स, इसे आप अपने नोटबुक में राइट कर लीजिए और कोशिश कीजिए कि याद कर ले। और नहीं याद होगा तो मैं इसी वीडियो में एक ट्रिक बताऊंगा, इतना आसान सा ट्रिक कि आप चुटकी में याद कर लीजिएगा। पहले आप इसे लिख लीजिए। तो आप लोग लिख चुके हैं, अब लिख चुके हैं तो अब देखिए मैं आप लोगों को याद कराता हूं। पहले साइन थीटा हमने क्या पढ़ा था, perpendicular upon hypotenuse. Cos theta हमने क्या पढ़ा था, base upon hypotenuse. Tan theta हमने क्या पढ़ा था, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। फिर कॉट थीटा हमने क्या पढ़ा था, base upon perpendicular. Sine cos tan cot, one हो गया, ये सेकंड हो गया, ये थर्ड हो गया और ये हो गया fourth. Sine cos tan cot. उसके बाद हमने पढ़ा सेक थीटा। सेक थीटा हमने क्या पढ़ा, हाइपोटेनस अपॉन बेस, फिफ्थ। और सिक्स्थ जो है हमारा कॉसेक थीटा है। कॉसेक थीटा हमने क्या पढ़ा था, हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर। मैंने क्या बोला था कि आप उसे राइट कर लीजिए, याद करने की कोशिश कीजिए, नहीं याद होगा तो मैं तो बताऊंगा ही उसका एकदम अच्छा सा साधारण फॉर्मूला। फॉर्मूला मतलब क्या, क्या कहते हैं, मतलब कि ट्रिक। अब देखिए अब आ गया वो ट्रिक का समय। पंडित बद्री प्रसाद, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल। ऐसे एक और है, कहीं हो सकता है कि कुछ लोगों को बुरा लगे, मैं सब लोगों के लिए ये सब नहीं वैसे बोलूंगा, आ, बस इतना समझ लीजिए कि पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल। तो देखिए पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल याद हो गया ना। अब देखिए पंडित sine Badri cos Prasad sine cos tan, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल, है ना। साइन कॉस टेन, टेन का अपोजिट होता है कॉट, कॉस का अपोजिट होता है सेक, एंड हाँ ये साइन का अपोजिट क्या हो जाता है cosec. Sec theta, cot theta, tan theta, cos theta और साइन थीटा। ये हमारा फर्स्ट इंट्रोडक्शन वीडियो, इसको आप बहुत अच्छे से ध्यान से समझिएगा, क्योंकि ये समझ गए तो समझ लीजिए सब समझ गए आप। तो साइन पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल। Sine theta perpendicular upon hypotenuse हो गया P by H, sine theta क्या हो गया P by H, cos theta क्या हो गया बी बाई एच हो गया, और टेन थीटा क्या हो गया पी बाई बी। वैसे ही आइए, कॉट थीटा हो गया B by P, sec theta क्या हो गया H by B, and cosec theta क्या हो गया एच बाई पी। देखिए cosec theta H by P, sec theta H by B, cot theta B by P, B by P है कि नहीं, tan theta P by B, cos theta B by H and sine theta P by H. तो ट्रिक में आपको क्या याद कर लेना है जल्दी बता दीजिए। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल। कुछ लोग ऐसे ही बोलता है, लोग जानते हैं क्या बोलता है लोग, पाकिस्तान भूखा प्यासा और हिंदुस्तान हरा भरा, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। जो ट्रिक याद करना हो याद कर लीजिएगा। पहला, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, चाहे पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल। तो ये था ट्रिक और ये था इंट्रोडक्शन वीडियो, और इसमें मैंने फॉर्मूला पूरा अच्छे से बता दिया है। और इस वीडियो को हम यहीं पे करेंगे स्टॉप। अगला वीडियो जो हमारा होगा एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन हम लेकर आएंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो ये इंट्रोडक्शन अच्छे से अपने नोटबुक में लिख लीजिए, बहुत जल्द ही वो भी वीडियो आने वाला है। तब तक के लिए हम आपसे लेते हैं इजाजत, टाटा गुड बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।